ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर स्वागत है। जैसा कि आपने देखा कि अनामिका जी ने चीन को चिन चिन चू कर दिया <laughs> और ये एक अलग बात है कि चिन चिन चू का मतलब मुझे भी नहीं पता, हो सकता है कि वो एक अलग ही वर्ड हो, लेकिन आज हम सब भारतीयों के मन में वही बात है जो अनामिका जी ने आपके सामने रखी। आज हम सब लोग इस बात का समर्थन करते हैं और साथ ही अब हम जल्द ही चलते हैं सौरभ जैन जी के पास कि उनके मन में आखिर ऐसी क्या भावनाएं उठ रही हैं जो कि एक कवि को उसकी कविता के रूप में उभरती हैं और वो आपको सुनाएंगे।
जी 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 जी।
जी।
मैं सुना देता हूँ आपको एक कविता। आ, मैंने उसी अटैक को पूरी की पूरी केंद्रित कर करके एक लिखी मैंने। वो शब्द क्या हैं, अंदर से द्विलित जब मन हुआ उस घटना को देख करके, और फिर हमारे वीरों ने जाकर के उसका प्रतिशोध भी लिया, तो वो पूरी की पूरी घटना किस तरीके से घटनाक्रम में बंधी और क्या क्या हुआ वो मैं आप लोगों तक पहुंचाता हूँ, सुनिएगा।
हम्म।
कि प्रेम दिवस पर बना रहे थे ताबीरें कुछ ख्वाबों की, प्रेम दिवस पर बना रहे थे ताबीरें कुछ ख्वाबों की, फैल रही थी फिजा में खुशबू कोमल सुर्ख गुलाबों की, व्हाट्सएप और फेसबुकों पर पे केवल प्रेम ही दिखता था, हर शायर हर कवि कलम से केवल प्रेम ही लिखता था।
हाँ।
दिन आधा भी दिन आधा ही बीता था के, के दिन आधा ही बीता था के बदल गया सारा मंजर, प्यार भरे दिल में उतरा खूनी नफरत का एक खंजर, प्यार भरे दिल में उतरा खूनी नफरत का एक खंजर।
हाँ।
काश्मीर के पुलवामा में लिखी इबारत थी गम की। क्या उस दिन हुआ वो बोलता हूं। साढ़े तीन बजे तक कुछ नहीं था, पूरा का पूरा का आप कोई भी सोशल साइट खोल करके देख लेते तो सब जगह आनंद था, सब जगह महोत्सव मनाया जा रहा था।
जी जी।
लेकिन एक गर्व की बात यह है दोस्तों कि साढ़े तीन बजे के बाद जब हम लोगों को इस घटना की जानकारी हुई, उसके बाद एक भी कोई प्रेम का संदेश किसी भी व्हाट्सएप पर, किसी भी फेसबुक पर नहीं था।
किसी ने नहीं दिया।
था तो केवल वो आंसू थे, वो पीड़ा थी जो हम सब भारतीयों ने महसूस की। उसको नमन करता हूं, उस भाव को नमन करते हुए पंक्तियां देता हूं कि काश्मीर के पुलवामा में लिखी इबारत थी गम की, हंसते हिंदुस्तान पे छाई बदरी काले मातम की, विस्फोटक से भरी हुई गाड़ी से टक्कर मारी थी, आतंकी हमले में हमने चालीस सांसें हारी थी, बूढ़ी मां बेटे के शव को कि बूढ़ी मां बेटे के शव को सीने भी लगाना पाई थी, छह फुट के बेटे की लाश छह इंच ही वापस आई थी।
जी जी। हाँ।
छह फुट के बेटे की लाश छह इंच ही वापस आई थी।
छह इंच ही वापस आए। जी।
पूरा भारत था शोकग्रस्त, हर आंख से आंसू छलका था। थे क्रोध से डोरे लाल सभी, प्रतिशोध सभी में झलका था। दिल्ली ने खुलकर सेना को अपनी जुबान दे डाली थी। इंतकाम की चाह में सेना को कमान दे डाली थी। थे सेना को आदेश कोई भी, थे सेना को आदेश कोई भी, दहशत गर्द ना बाकी हो। बंदूक उठाने वाली केवल सेना हो या खाकी हो, कि बंदूक उठाने वाली केवल सेना हो या खाकी हो।
वाह वाह वाह।
मृत्यु के बारह दिन तक हम अपनों का शोक मनाते हैं। ये परंपराएं हैं हम लोगों की कि तेरह दिन तक तेरहवीं होती है, तेरह दिन के बाद तब तक हमारे यहाँ कोई काम नहीं होता, लेकिन उसके बाद हम क्या करते हैं, ये भारतीय बताता है कि मृत्यु के बारह दिन तक हम अपनों का शोक मनाते हैं, रस्म निभाकर पगड़ी की फिर अपनी खड़ग उठाते हैं।
जी जी जी। जी जी। हम्म।
वो चढ़ मिराज पर टूट पड़े फिर शत्रु पर यमदूतों से, साक्षात्कार था कुत्तों का सिंहों से वीर सपूतों से।
वाह वाह।
फिर हनुमान ने लंक दहन को जला के पूंछ बढ़ा डाली, कि फिर हनुमान ने लंक दहन को जला के पूंछ बढ़ा डाली। एक शीश के बदले दस मुंडों की भेंट चढ़ा डाली, एक शीश के बदले दस मुंडों की भेंट चढ़ा डाली।
वाह वाह वाह।
है नमन शौर्य को, नमन वीर के पावन निज बलिदानों को, है नमन राष्ट्र के हवन में आहुत वीर देह को प्राणों को। चरणों की रज भी मस्तक का लो तिलक ताज हो जाती है, स्वर्ण चिरैया प्रतिशोध में एक बाज हो जाती है।
वाह वाह वाह।
हम भारत मां के सुत गौरव के पृष्ठ बढ़ा भी सकते हैं, कि हम भारत मां के सुत गौरव के पृष्ठ बढ़ा भी सकते हैं। हम फूल चढ़ाने वाले अपना शीश चढ़ा भी सकते हैं, हम फूल चढ़ाने वाले अपना शीश चढ़ा भी सकते हैं।
शीश चढ़ा भी सकते हैं। वाह वाह वाह, बहुत खूब।
जय हिंद, जय भारत।
तो इतनी बढ़िया कविता आपने सुनाई, मुझे लगता है कि कोई ऐसा होगा जिसका कि रोआ ना खड़ा हो गया हो और वो प्रतिशोध में ना जला हो।
सर ओम ओम जय भारत। ओम।
अब अनामिका जी, आप सुन रही हैं, आप भी कुछ इसके बारे में आपके क्या अल्फाज हैं, क्या आपके मन में आ रहा है?
ये मैं, मेरा मन करता है कि जहां सौरभ जी ने बात खत्म की है वहीं से बात शुरू करूं और उसको आपको मोहब्बत का सफर करवाते हुए मैं आपके कानों से होकर दिल तक पहुंचने का प्रयास करूं।
वहीं से उठाएं। वाह। जी जी।
और हमारे नौजवान साथियों को मैं खुद, मेरी उम्र के जितने मेरे साथ हैं, मेरे फॉलोअर्स हैं, मुझे अनुसरण जो मेरा करते हैं, उनको एक संदेश दे करके मैं अपनी बात पूरी करना
जी जी।
जी स्वागत।
चाहती हूँ।
क्या कारण है जिनकी बात हम हम किस कोई भी विषय चल रहा हो लेकिन हम एकदम अपने सैनिकों को नमन करने लग जाते हैं।
हम्म।
क्या कारण है, ऐसा क्या है कि सैनिक के ऊपर इतने बार सियासत होता होती है तब भी वो ये सोचते हैं कि उन्हें जाना चाहिए और उन्हें हमारी सुरक्षा का प्रबंध करना चाहिए। यदि वो आज सीमा पर तैनात ना हो तो मैं यकीन से कहती हूँ हमारे अंदर ये सुरक्षा की भावना ना हो तो हम कोई होली, कोई दिवाली, कोई ईद, कोई रक्षाबंधन त्योहार ना मनाएं, हम इस प्रकार के कार्यक्रम ना करें। तब मैं कहती हूँ उनके अंदर क्या होता है, ये पूरी कायनात किस प्रकार उनके शहादत को सम्मान देती है।
जी जी।
कहती हूँ सुनिएगा।
जी स्वागत।
हम्म, बिखर कर शौर्य की खुशबू चमन को चूम लेती है।
वाह
वाह वाह।
क्या कारण है? बिखर कर शौर्य की खुशबू चमन को चूम लेती है।
चूम लेते हैं।
जवां हसरत तिरंगे की गगन को चूम लेती है।
वाह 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 वाह,
वाह वाह।
जवां हसरत तिरंगे की गगन को चूम लेती है। सिपाही जब निकलता है वतन पर जान देने को,
क्या बात है।
वाह।
सिपाही जब निकलता है वतन पर जान देने को, वतन की धूल उड़ उड़ कर बदन को चूम
वो मेरी एक टैबलेट और ले लो, और जो उस वाली इनकी लाए थे ना वो एक और चूम लेती है।
भाई वाह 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 वाह
वाह वाह।
लेती है।
वाह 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 वाह,
वतन की धूल उड़ उड़ कर।
बहुत अच्छे,
और इसका एकमात्र कारण है मोहब्बत।
जी।
वो मोहब्बत जो प्रेयसी अपने प्रियवर से करती है, वो मोहब्बत जो एक भाई अपनी बहन से करता है, बहन अपने भाई से करती है।
वाह वाह।
आपस में हम पति पत्नी हो सकते हैं, आपस में दोस्त हो सकते हैं, गुरु शिष्य हो सकते हैं, ईश्वर और भक्त हो सकते हैं, या फिर देश और देशभक्ति हो सकती है।
क्या बात है,
तब कहती हूँ, हम्म, जो कानों तक नहीं पहुंचे वही अल्फाज मत होना।
वाह वाह।
क्या बात,
हम सबसे प्रिय से ये कहते हैं, जो कानों तक नहीं पहुंचे वही अल्फाज मत होना, जिसे दिल जान ना पाए कभी वो राज मत होना। है मुमकिन गलतियों से गलतियों का भी तो हो जाना, है मुमकिन गलतियों से गलतियों का भी तो हो जाना, मुझे तुम कुछ भी कह लेना मगर नाराज
क्या बात,
वाह वाह वाह, नाराज़ मत
मत होना,
भाई वाह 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 वाह।
होना, वाह वाह।
मुझे तुम कुछ भी कह लेना मगर नाराज मत होना। और चलते चलते मेरे नौजवान साथियों को एक संदेश देती हूँ इस खूबसूरत रंग बिरंगी होली पर, जहां आपने बहुत सारे रंगों से अपनी दुनिया को भर रखा है, ऐसे में एक अनुरोध करती हूं कि आप रिश्तों के रंगों को, देशभक्ति के रंगों को और अपने इस गुलदस्ते में सजाएं, इन, इन फूलों को अपने गुलदस्ते में सजाएं।
जी।
तब कहती हूं, अंतिम बात
स्वागत अनामिका।
जी जी, बहुत बहुत स्वागत है जी।
कहती हूं और आपसे विदा चाहती हूं, सुनिएगा। नजर अनजान भी रखना मगर पहचान भी रखना।
वाह वाह वाह।
फेसबुक के जमाने में, व्हाट्सएप के जमाने में, गूगल के जमाने में जब इतने लोग हमारे रिश्तों में आते हैं, इतने लोगों से हमारी फ्रेंड लिस्ट में हमारे इतने सारे लोग जुड़े हुए हैं, ऐसे में जब हम घर में अपने माँ बाप को दो मिनट का समय नहीं दे पाते, तब anamika amber कहती है ये संदेश आप तक पहुंचे और इसके बाद आप तक हैप्पी होली, ये शुभ होली का संदेश आप तक पहुंचाती हूं और विदा लेती हूं।
जी जी जी।
सुने कि नजर अनजान भी रखना मगर पहचान भी रखना, करो मासूम शैतानी तो फिर ईमान भी रखना।
वाह वाह।
वाह वाह वाह।
नजर अनजान भी रखना मगर पहचान भी रखना, करो मासूम शैतानी तो फिर ईमान भी रखना। खुले मन से नए रिश्तों का स्वागत भी करो, लेकिन खुले मन से नए रिश्तों का स्वागत भी करो, लेकिन जरूरी है बुजुर्गों का सदा
वाह वाह।
भाई
सम्मान
वाह वाह वाह।
वाह वाह
भी रखना।
वाह वाह।
वाह वाह।
जरूरी है बुजुर्गों का सदा सम्मान भी रखना।
बहुत अच्छे।
वाह वाह।
बहुत बहुत आभार
बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों लोगों को। आपने अपनी एक मूल रचनाएं सुनाई और वो भी एक अलग-अलग रंगों में, कभी हम कहें कि उस वाली, कभी होली वाली, कभी सेलिब्रेशन वाली। तो आप दोनों लोगों का मैं ये नहीं समझ पा रहा हूं कि कैसे शुक्रिया अदा करूं, फिर
अरे sir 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 sir.
आपका बहुत आभार।
भी आपका हम सुभारती चैनल की तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद कहते हैं। और दर्शकों, आज का प्रोग्राम हम यहीं समाप्त करते हैं। दोस्तों, जिस तरह से प्रकृति ने हमें सब कुछ फ्री में दिया है, उसी तरह से सुभारती चैनल भी फ्री है। वो आपके द्वार हमेशा एक तरह से आपके बच्चों के लिए शिक्षा, स्वास्थ्य, संस्कार को लेकर के सामने खड़ा हुआ है। जरूरत है एक क्लिक करने की, आपके बजट पे कोई असर नहीं होगा। इसी के साथ ही आज का हम ये कार्यक्रम यहीं समाप्त करते हैं, इस आशा के साथ कि अगले दिन, अगले समय, इसी समय हम फिर मिलेंगे। नमस्कार, जय हिंद।